जहिन दोस्तों देखिए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आर्मी MES की जो भरती आ रही है Military Engineering Services जिस पर दोस्तों 10th Pass की दो सबसे जबरजस्त वेकेंसी है एक है दोस्तों आपका MET का और एक है दोस्तों MTS का ऐसे तो इस पर टोटल स्ताथ परकार का सीट है लेकिन उस सब में qualification थोड़ा थोड़ा अलग-अलग मांगा गया है लेकिन ये दो ऐसे पोश्त हैं जिस पर 27,000 सीट है और 11,316 वेकेंसी है कहने का मतलब 90% वेकेंसी ऐसा है जिस पर simple qualification मांगा है केवल 10th pass तो ये वेकेंसी आखिर कब से apply होगी और इसके बारे में आपने पिछली वीडियो में जितना भी question पूछा है जैसे कि sir MTS में height test measurement वगर करेगा कि नहीं करेगा इसका physical में क्या क्या eligibility है syllabus में क्या अभी से पढ़ना होगा नहीं पढ़ना होगा कब से इसका form भराएगा तो साड़ा A to Z आपको यहाँ पर बताएंगे आप लोग वीडियो पर last तक बने रहिएगा तो ध्यान दिजेगा दोस्तों देखिए army MES recruitment 2023 ठीक है दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि 17 July ठीक है 17 July 2023 को इसके द्वारा एक short notification जारी किया गया है जैसा कि आप लोगों को हम पिछले वीडियो में दिखाये थे 17 July को एक notification जारी किया गया है उसके according दोस्तों कितना कितना seat बताया गया है धियान दिजेगा टोटल पद की बात करेंगे तो 41,822 total seat है ठीक है और हाँ आप लोगों का बहुत बड़ा confusion है कि सर क्या ये अगनिवीर वाला वैकिनसी है क्या 3-4 साल के लिए है बिल्कुल नहीं इस इस योर permanent government job आपका इस सरकारी वैकिनसी है हमेशा के लिए समझ मागे जो भी आपका time limit रहता सरकारी नोकरी का उतना दिन तक आपका नोकरी रहेगा ऐसा नहीं कि 3-4 साल अगनिवीर वाला सिस्टम नहीं है इस पर ठीक है ये permanent वैकिनसी है वेतन देख लिए 29,000 से आपका salary स्टार्ट होगा और आगे चलके salary दोस्तों काफी बढ़ जाता है सबस्क्राइब कर लिजेगा सब जीतना भी वैकिनसी निकलता है सारा का update बहुत ही अच्छे डंग से हिंदी में लिख करके हम समझा देते हैं ठीक है वह English में भी बता देते है जिससे आपको अच्छी तरह से समझ माए चायन पर कर देखेंगे सबसे पहला आपका exam लेगा सबसे पहला process है परिक्षा आपका होगा इसकी बाद आपका physical होगा सारीरिक दक्षता परिक्षा जिसको बोलते हैं इसकी बाद आपका कागजात का सत्यापन होगा जितना भी आपका document है metric का, इंटर का, जो भी होगा जाती निवासी, सारा चीज आपका इस पर सत्यापन करेगा, इसके बाद आपका medical होगा, जिसको बलते हैं चिकित सी किया जांच होगा, इसके बाद दोस्तों finally आपका joining हो जाएगा तो major 3-4 process है जिसके हो करके आपको गुजरना पड़ेगा final selection तक पहुचने के लिए ऐसे तो दोस्तों इसके 7 परकार का वेकिंसी है, और total seat कितना है, 41,822 लेकिन देखिये, सरवादिक जो पड है, सबसे maximum जो post है, MET का है 27,000, और MTS का दोस्तो, 11,316 ठीक है, MET काफी अच्छा post होता है, और MTS दोस्तो army में है, तो काफी मस्त वेकिंसी है, कितने विद्दार्थी चाहते हैं, कि MET और MTS की job profile पर हमें एक video लेकर के आएं, अच्छे से डंग से समझा करके, कि क्या काम होता है कहां posting होता है, उसके लिए अलग से 200 वीडियो बनाना पड़ेगा, ठीक है तो MET और MTS की वीडियो बहुत जल्द आईए, आप लोग चानल को सब्सक्राइब करके रखेगा, इसके job profile posting, salaries, सारा A to Z discuss करके, इसका पिछला वेकिंसी का cutoff वगर है क्या था, सारा हम बता देंगे, आप लोग comment कर देना ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना तो इतना 200 seat है 27,000 और 11,316 बाकी में seat कम कम है 500, 600, 1100 इस तरह वेकिंसी है और उस आमें qualification भी थोड़ा सा 200 अलग-अलग मांगा गया है जो कि सभी के पास नहीं है, तो maximum वेकिंसी दोस्तों इसी में है और simple 10th pass है, तो इसी के लिए अपलाई करोगे, अब बात करेंगे exam का pattern क्या है, परिछा का प्रारूप देखिए, जिसको बोलता है exam pattern 100 question दोस्तों इस पर पूछता है, 100 marks का exam होगा, जो कि OMR में होगा आप देखिए, यदि SSC इस वेकिंसी को निकालती है, तो आपका online exam होगा पका, देखिए दोस्तों, यदि आप Indian Army, Indian Navy, या फिर Indian Air Force, या फिर दोस्तों SSC की किसी भी exam के त्यारी कर रहे हैं तो मैं आपको recommend करूंगा दोस्तो, SK Books यानि स्री क्रिशन पॉब्लिकेशन का दोस्तों Official YouTube चैनल तो SK Books के Official YouTube चैनल से दोस्तों, आप इन सारे exams का तयारी घर बैठे कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, अनुभवी teacher के दोरा आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है और दोस्तो, daily नए नए वीडियो भी upload किया जा रहा है जो कि नए syllabus, नए pattern के आधार पर किस तरह का question आने वाला है किस हिसाब से आपको तयारी करना है सारा चीज़ दोस्तों यहाँ पर बताया जाएगा और इस चैनल पर दोस्तों केवल आप लोगों को पढ़ाया जाएगा यह चैनल special दोस्तों तयारी के लिए है तो आप YouTube में सर्च कर लीजिएगा SK Books यानी Sri Krishna Publication का दोस्तों Official YouTube चैनल है आप इनके YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसे description box में हमने link दे दिया है आप डारेट जा करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों daily classes ले करके अपना तयारी कर सकते हैं और यदि army MES के दोरा इसका भरती कराया गया तो दोस्तों आपका offline exam होगा ठीक है तो दोस्तों पिछला ही दिदे देखा जाए तो OMR में ही exam हुआ था और ज्यादा तर संभावना है कि OMR में ही आपका exam हो negative marking होता है 0.25 का चाठो question गलत कीजेगा तो एक number आपको minus हो जाएगा ठीक है दो गंटा इस पर आपको time देगा 2 hours का है ठीक है तो पचीस चोगा कितना हो गया एक सो question एक सो marks दो गंटा का आपका इस पर time रहेगा ठीक है अब दोस्तों देखे physical का जानकारी physical का जो जानकारी है वो क्या है physical में क्या क्या आप मांगेगा पूरूस और महिला male और female height की बात करेंगे दोस्तों तो 170 cm height आपका कम से कम होना चाहिए ठीक है और ST काटिगरी का 165 cm कम से कम height मांगेगा और यदि आप महिला है तो 157 cm height मांगेगा और 122 cm ST काटिगरी के महिलाओं का height होता है ठीक है दोड की बात करेंगे तो 5 km आपका runny होगा 24 मिनिट में और 1600 मिनिटर रनी होगा महिलाओं का 8 मिनिट में तो ये है इसका physical criteria अब हम लोग बात करेंगे कि MTS में मैंने एक note लिखा यहाँ पर VBI point कि क्या दोस्तो MTS में physical होगा height, chest, running इस सब मांगेगा की नहीं मांगेगा MTS में तो देखें दोस्तों ये पता चलेगा आपको विज्यापन आने के बाद ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि MTS में आपका running हो height, chest हो ऐसा कोई जरूरी नहीं हो सकता है क्योंकि MTS multitasking staff है इसमें दोस्तों लेकिन यहाँ पर सवाल उठता है कि army की vacancy है army, MES की vacancy है तो मांग भी सकता है तो दोस्तों इसके लिए आप लोगों को vacancy का इंतिजार करना पड़ेगा अब इसका short notification जारी किया है जब detail notification आएगा तो दोस्तों हम आप लोगों को बता देंगे इसका आवेदन online कब होगा तो देगे दोस्तों एक सब्ता के अंदर दोस्तों vacancy आ जाएगा तो इतना मान के चलिए कि July जैसे जैसे खतम हो जाएगा vacancy आपका आ जाएगा ठीक है July खतम होते होते हैं आपका विग्यापन बहुत जल्द निकल के आने वाला है तो MES की भरती दोस्तों बहुत जल्द आ रही है तो कौन-कौन भी दर्थी इसके लिए फौन भरने वाले हो comment box में जरूर बताना काफी बढ़ियाँ vacancy होता है और seat भी काफी बढ़ियाँ दोस्तों अब देखो इसको कौन conduct करवाता है SSC कराता है कि UPSC कराता है या फिर army MES के दोरा खुद लिया जाता है इसका विग्यापन online apply selection process कौन करेगा तो सारा देरे देरे पता चल जाएगा आप लोग चैनल पर बने रहिएगा subscribe कर लिजेगा telegram group में हम इसका जो short वाला notification है उसको भी share कर देंगे ठीक है तो उम्हेद करेंगे सारा चीज समझ में आ गया होगा mailing agree वीडियो में जय हिंद